स्टूडेंट्स आज मैं seven eight कि इंग्लिश बुक लेके आई हूँ इंग्लिश लिट्रेचर इंग्लिश लिट्रेचर में इसमें बेस्ट बेंगॉल हो या इसी सी हो कोई अलग स्ट्रेजडी नहीं होती क्योंकि इसमें content जो होता है वो clear होता है वो unit by divide नहीं होता है तो three terminal होते हैं तो three parts में divide किया हुआ है यहाँ पे जैसे तो 15 chapters है all 1 to 15 तो three first terminal 52 आ गया है तो 6 to 10 आएगा तो मैं 6 सही इसको ले रही हूँ 6 chapter page 42 no longer helpless यह just literature है तो एक story है पुरा story को तुम लोगों को पढ़ना है story पढ़ने के बाद यह ध्यान में रखना है word meaning सभी को learn करना है word meaning writer का name because 8 में वो आता है उसका story, literature में story में है अगर story आपके mind में रहेगा तो आप exercise बहुत आराम से follow कर सकते हो फिर आते हम लोग next chapter में queen of the skies यह actually story नहीं है यह biography है दुर्वाव एनेर्जी का तो इससे पहले वाला क्या था वो story था लेकिन यह biography है दुर्वाव एनेर्जी का जो इंडिया की first woman pilot थी तो इनके बाड़े में तुम लोगों को यह interview दिखाया गया interview speech है उनके बाड़े में उनकी जैसे first started flying 1951 उनका birth year उनके father name study यह information जैस तुमको अपने दिमाग में रखना है जैसे यहां मैंने कुछ line already पहले से my salary was only 356 when I first joined as a pilot तो इस तरीके से line बना के कुछ information तुम याद रखोगे तो यह chapter ऐसे हो गया तुमारा दिमाग में रह गया फिर है इसमें भी word meaning word meaning मैं बार बार pressure कर रही हूँ कि word meaning याद रखना है because new words बहुत add होते हैं अगर word meaning तुमको याद रहता है तो तुमारा question थोड़ा turn होकर भी आएगा तो तुम उसको solve कर लोगे खुद third story में आते हैं हम लोग mirrors facts and fantasy यह क्या है हम लोग देख रहे हैं जैसे यह early man का है तो यह historical है इसको बहुत early man का story हम लोग three four से ही पढ़ना start कर देते हैं तो थोड़ा information है ही इसको just a quick read करना अच्छे से यहाँ reflects mirrors reflect हम लोग सभी जानते हैं मीडर में हम लोग देखते हैं तो वो man reflect कुछ line इस तरीके से तुम लोग mark करोगे blocks बनाओगे उस blocks को थोड़ा mind में रखना है फिर same है आपको word meaning इसका भी learn करना है writer का name learn करना है और exercise try करना है question answer खुद solve करने का फिर है 9 chapter हम से बहुत सारे poem बहुत सारे schools 8 line, 10 line, 12 line poem लिखने देते हैं कुछ fill in the blanks के रुप में poem ही देते हैं और writer name तो poem का compulsory रहता ही है इसमें भी आपको new words यानि word meaning learn करना है फिर है 10 chapter everything on installments यह क्या है conversation है conversation में 3 लोगों का conversation ही आ दिया गया है will, aunt और सुषान तो यह chapter यह story नहीं है यह सबसे पहले वाले में मैंने बहुत था कि story है story आपको mind में रखना है यह conversation वाला chapter है इसमें क्या है information हम लोगों को इस chapter में information मैं पहले से इस chapter को पढ़के रखियो इसमें information दिया गया है कि installment क्या होता है installment हम लोग क्यों लेते हैं यह क्या reason है और किन-किन चीजों पढ़ होता है या फिर इसमें जो तीन character है एक bill है एक aunt है एक सुषान है उन तीनों के बीच में इन चीजों को लेकर ही सारी conversation होई है तो यह conversation आप पढ़ने से आपके mind में आ जाएगा इसमें देखिए बहुत यह chapter ऐसा है कि इसमें बहुत सारा information है इसलिए देखो new words भी इसमें जादा है तो यह word meaning आपने learn करना है और इसका exercise follow करने की कोशिश करना है और इसके question answer बहुत छोटे और बहुत simple है क्योंकि यह conversation वाला चप्रे से how does aunt Polly comment seeing the sitting room of Bill and Susan's house तो यहीं से aunt Polly comment seeing sitting rooms on Bill and Susan's house and she says first me ही है यहाँ पर what a beautiful and comfortable room little but having all type of pretty furniture तो यह छोटा से chapter है तुम करोगे बहुत smoothly यह हो जाएगा फिर हम लोग next आते हैं नेक्स्ट लोग का grammar लेके मैं बता रही हूं तुम लोग का जैसे इसमें कुछ important chapter है preposition, conjunction, fit tense, active voice, passive voice, direct and indirect speech यह क्या है एट ही नहीं यह पुरा आप लोगो 10 तक जाने वाला है जैसे preposition preposition में में क्या होता है देखो preposition का तुम definition learn कर लो definition और example फिर यहां forms of preposition यह हमेशा ही use होने वाला है position और preposition इन चीज़ों को mark कर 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 के just definition तो एकदम learn करना है मने learn by heart और example दो तिन बस दिमाग में रखना है यह सारे structure को आपको just treat करना है उसके बाद जितने भी examples दिये हुए हैं यह notes दिये हुए हैं इन चीज़ों को तुमको notes दिया हुए है मतलब आपको याद रखना है फिर आते हैं next chapter मैंने क्या कहा था conjunction conjunction हम लोग सभी जानते हैं joining words में आता है तो joining words के तुमको कुछ examples देखने हैं इसका भी main है definition learn करना है examples कुछ रखना है conjunction कैसे use होता है conjunction can be used यह जैसे structure यहां दिया हुए इस structure को बहुत अच्छे से आपको दिमाग में रखना है particular तुम लोग को यह देखना है कि सारे chapter में जो note दिया हुए है जैसे literature मैंने क्या कहा था word meaning learn करना है सबको because उसमें new words होते है तुमारा information capacity बढ़ेगा इसमें note जितना दिया हुआ है उसको बहुत अच्छे से मैं learn करने नहीं बोल रही हूँ पर उसको तुमको याद रखना है दिमाग में उसको stock में जब जमा करके रखना है और 12 तक तो बाकी सारे चीज जैसे conjunction important है preposition थोड़ा article भी आता है वैसे tense भी बहुत important है tense में है हम लोग सब ही जानते हैं उसके parts जो है तीनो present, past, future उन तीनों के बारे में तीनों का example दिमाग में रखना है definition रखना है यहाँ देखो मैंने बहुत सारा simple present tense और present indefinite tense सब अलग-अलग divide किया हुए present continuous tense present perfect tense present perfect continuous tense इन सबी चीजों को और सारे बुक सी किसी भी publisher का वो बुक हो सब में ऐसे अलग division करके दिया होगा जिन सारे को तुमको पहले note करना है और example देकर समझा इनकेस जहाँ problem होता है वहाँ आपके लिए google तो है ही वहाँ पूछ लो या वहाँ help ले लो या अपने parents का help ले लो तो कि अभी lockdown है या फिर ज़रत पड़े तो अपने teacher से contact कर लो यहाँ देखो जैसे next है past continuous tense इसका पूरा यहाँ पे दिया हुए structure इसमें देखो कैसे complete करके जो examples दिये हुए है उन examples को तुम पढ़ते हो तो तुमको बहुत कुछ पता चलता है कि कहाँ पे क्या changes है मेरे पास उतना study material अभी available नहीं है या time का भी थोड़ा problem है इसलिए मैं detail में नहीं बढ़ार लेकिन जैसे मैंने इसको particular तुम लोगों को mark किया है separate वैसे mark करकर के पढ़ोगे तो तुमारे दिमाग में वो चीज रहेगा इसलिए मैं हर point को mark करके तुम्हें दिखा रही है उसके बाद आता है another chapter change of voice change of voice में भी especially इस book में देखो active passive rules of change voice सभी का दिया हुआ है active passive समय change into ismr plus past participle of work सभी को अलग-अलग divide किया हुआ है एकदम separate है तुमने सब को ऐसे mark करना है सब में rules भी दिया हुआ है यहाँ पे हम लोगों क्या देखा था ismr past participle of work फिर यहाँ पर देखेंगे ismr यहाँ पे being add हो गया past participle of work यहाँ पे has, have, been past देखो सब में अलग-अलग है और सब का example दिया हुआ है कि कैसे use करके उसका दिखाया गया है past continuous tense past perfect tense future indefinite tense future perfect tense अब यह सारा तुम ऐसे with example पढ़ने के बाद यह खुद solve करोगे कुछ भी problem होने से फिर तुम google या आपने tuition teacher या parents का help लोगे फिर next आते हम लोग direct and indirect speech direct and indirect speech में भी same है यहाँ देखो rules दिया rules one, two यह सारे जो examples है direct को indirect करके यहाँ दिखाया गया है अब तुम देखोगे कि यहाँ क्या changes है rules three, four और सब का example है सबसे बड़ी बात है कि सबका example के साथ है यानि तुमको समझने में कोई पढ़ेशानी नहीं होगी इन सबको तुमको note करना है और rules को जब तक बार-बार तुम sentence को change करोगे तभी सारे rules जो है वो तुमको याद होने वाले हैं जितना ज़्यादा practice करोगे उतना ज़्यादा तुमारे दिमाग में ये रहेगा next हम लोग आते हैं essay और letter writing में जो कि सारे classes में 5 से जो start होता है वो 12 तक रहता है तो 12 तक रहता है तो अभी तो हम लोग फिलाल 7-8 में हैं तो 7-8 के level के हिसाब से ये मता रहा है कि ऐसे books है तो उसमें से कुछ important ऐसे तुम खुद चूज करोगे जैसे pollution important है population वो भी important है festival of holy या फिर my favorite leader my cricket match और एक और important जब भी कुछ होता है हमारे country में अगर सामने vote होता है या फिर कोई festival होता है तो उस से related 10 वालों के लिए मैं बोल रहे हूँ current affairs ऐसे जरूर आते हैं जैसे कि अभी जो सामने ICACI या WBI तो उसमें corona को लेके हो ही सकता है कि SAI तो वैसे ही है hot day in summer independence day the computer ये बहुत important है क्योंकि देखो computer का हम लोग जानते है advantage और disadvantages computer और science इन दोनों से related या mobile ये ऐसे बहुत common है generally ये बहुत सारे classes में आते है 8-9 में तो common चीज़ है मैंने बहुत सारे schools का question paper देखा है तो ये याद रखना मैं फिर से repeat करे हूँ computer science mobile का advantage and disadvantage ये topic लेके ऐसे आना बहुत common चीज़ है इसको पढ़ना है value of good health जो अभी covid-19 को लेके health बहुत ही ज़्यादा affairs में है तो value of good health भी आएगा immunity power boosters इस type का तो ये अगर तुम ऐसे पढ़ते हो जाश ट्रीट करोगे एक book से पढ़ लो थोड़ा google से निकाल के पढ़ लो तो तुम्हें बहुत सारी information मिलेगी सारी information में से कुछ अच्छे-च्छे sentence को collect करके ऐसे खुछ से लिखो तो क्या होगा आपका लिखने का writing capacity बहुत ज़्यादा increase होगा फिर नेक्स आते हैं हम लोग letters में तुम लोग सभी जानते हो letters two types होते है formal, informal तो दोनों में से ही कोई भी आ सकते है formal भी आ सकते है informal भी आ सकते है मैंने यहाँ बहुत सारी letters है पर कुछ-कुछ mark किया देखो write a letter to your father informing him about your studies and requesting him to send you some money यह है आपको father को letter आप कहीं रहते हो तो पैसे चाहिए तो यह बहुत common topic है you can write very well write a letter to your friend congratulating him on his success friend को letter father को letter यह दो common चीज़े है फिर write a letter to your friend advising him to celebrate दिवाली without crackers तो सामने festival आता है मने उन्स टाइमों में क्या होता है सबको चुटियां होती है तो time spend करना होता है friend के साथ यह family सा जाना होता है तो वो उन्स topic को लेके letter होना एक आम बात है फिर आते हम लोग दूसरे topic पे write an application to your school principal requesting for a school leaving certificate and character certificate यह हम लोग सभी जानते हैं सबको 10 में लगता ही है 10 के बाद हम लोग character certificate के लिए application देते हैं तो letter के जरी है आपको यह important letter है मैंने तुमको ऐसे भी जानना है बहुत strange लगेगा यह सुनके मैंने बहुत सारे student को ऐसे भी deal किया है जो 10 या 12 तो कर लिये हैं पर उन्हें letter लिखना नहीं आता ना तो उनको हिंदी में अच्छे से letter आता है और ना English में letter आता है तो सारे school को letter writing तो at least एक book प्रोवाइड जरूर करना चाहिए और दोनों टाइपस के letter को उन लोगों के study में कंपल सरी करना चाहिए जिससे वो कुछ तो सीखेंगे कुछ तो उनको आएगा और ऐसे कुछ important letter mark करके उनको force किया जाए पाइब मार्क का या फोर मार्क का जाएब लोग बोर्ट में देते हैं तो six seven से ही at least देना से यह ताकि उन लोग लेटर पे ज़्यादा concentrate करें फीड नेक्स मैंने मार्क किया राइट आ लेटर वे पोस्ट मास्टर complaining against the postman of your locality यह बहुत common letter है आज का लिए हो रहा है पोस्ट मैं लोग address खोजने की बजाए उस चीज़ को चाप देते हैं दबा देते हैं वो घर तक पहुचाना वो जरूरी नहीं समझते हैं फीड राइट लेटर तो यह एल्थ ओफिसर ड्रॉइंग इस एटेंसन इन तो यह हम लोग आज बहुत सब्सक्राइब लोग इसे लिए पानी की प्रॉब्लम है तो इसके लिए लोगों को लेटर आना चाहिए जो हम लोग यह तो निउस्पेपर में हमने दिया है हम लोग मुंसिपल कॉर्परेशन में अप्लिकेशन लिखने के लिए किसी और को ना बोलना पड़े तो छोटी छोटी वो लोग ऐसे ट्राइब करेंगे चोटी छोटी छोटी लेटर तो इन फ्यूचर वो लोग अच्छे हो जाएंगे और यह स्लेवस में इंक्लिव्ड है वी में तो लेटर आता ही है इसलिए उन लोग को प्रैक्टिस करना चाहिए तो स्टूडेंट तुम लोग यह करोगे और मेबी मुझे ऐसा लगता है कि इतनी सारी प्रैक्टिस करने के बाद तुम लोगों का इंग्लिश में बहुत हद तक 70% तो प्रेप्रेशन हो जाएग थाइंक यू सो माँच स्टे होम सेव लाइफ बाई बाई